हेलो दोस्तो सार्तक क्लासेज में आप सभी का अभिनंदन है आप सब कैसे हो उम्मीद करती हूँ आप सब बहुत बढ़िया होंगे मैं भी बहुत बढ़िया हूँ आज मैं आपको राजस्तान के बेरोजगारी भरती के सारे डाउट किलियर करने वाली हूँ कि कौन-कौन फॉम भर सकते हैं क्या क्वालिफिकेशन होनी चाहिए इसमें कितने पैसे मिलते हैं कैसे फॉम भर सकते हैं आज मैं सारे डाउट किलियर करने वाली हूँ राजस्तान बेरोजगार भरती 2023 में लड़का या लड़की या महिला या पुरुस जीनों ने ग्रेज़ेश्ट पार्ट कर चुके हैं तो लड़की को पिर्तीमा 4500 रुपीय मिलेंगे और पुरुस को पिर्तीमा 4000 रुपीय मिलेंगे बेरोजगारी भत्ता दिया जाएगा ये बेरोजगारी भत्ता कैसे मिलेगा कैसे प्राप्त कर सकते हो ये सारे डाउट मैं इस वीडियो में क्लियर करने वाली हूँ तो लाश तक बने रहना और अगर आप चैनल पर न्यू हो तो चैनल को सब्सक्राइब करो और बेल आइकन पर क्लिक करो और वीडियो पसंद आई तो लाइक करना कमेंट करना सेयर करना सबसे पहले इसना तक पास कर चुके हो मारक सीट आ चुकी है आपकी तो आप इसके पात्र हो चुके हैं इसमें ओनलाइन आवेदन करना होता है, ओनलाइन आवेदन आपका इमित्र पर ही होगा, इमित्र पर जाके आप इस कॉर्णल फॉर्म भर सकते हो, ये भद्ता आपको दो साल तक मिलेगा, इसमें qualification इसनाथक प्रस डिपलोमा जरूरी होनी चाहिए, इसमें दस्तावेज क्या-क्या होने चाहिए, इसमें document, the sweep की मारक seat, बारवी की मारक seat, इसनातक की मारक seat and diploma में RACIT कर रखी हो या CCCCC वाला computer course कर रखा हो या तीन महा का course होता है, diploma का जिसमें causal section course होता है तीन महा का जिसमें आपको खाना पीना वाईपर मिलता है, वाईपर आपके training होती है वो वाला course हो सकता है, और इसमें जनादार card या आदार bank passbook जाती मूल ये document जरूरी होते हैं, इसमें आईकर भी होता है आईकर को आपको तभी बनवाना होता है जब आप phone भर रहे हो तभी आपको आईकर बनाना चाहिए क्योंकि वो 6 माही चल सकता है आपका आईकर और आईकर आपको चार पन्नों वाला ही बनवाना है अगर किसी के पास B.A.D. की डिगरी है पोलो टेक्निक की डिगरी है या I.T.I. की डिगरी है या R.A.C.I.T. के मारक सीट पिलस इसनातक की मारक सीट से आप phone भर सकते हो पुछ राउट ये रहता है कि हम तो चार भाई भैन है तो हम सबी phone भर सकते हैं लेकिन जनादार में कोई भी कितने भी हो लेकिन एक जनादार काड में से दो लोग ही रोजकार भत्ते का फायदा उठा सकते हैं पहले सरकार इसमें घर बैटे पैसे देती थी लेकिन अब सरकार घर बैटे पैसे नहीं देगी अब आपको काम करना होगा आप सोच रहे होगे कि क्या काम करवाएगी सरकार हम से तो मैं आपको बताती हूँ कि क्या काम करवाएगी तो इसके फॉर्म ओनलाइन भरने होंगे आपका फॉर्म सक्सेजफुल होने के बाद आपको एक रसी देगी तो इमित्र वाले आपको एक रसी देंगे और जो आपके फॉर्म में SOS ID लगी है या पासवर्ड लगे हैं उनक होगा तो उसका आपको कैसे पता चलेगा तो या तो आपके जो मोबाइल नंबर आपने फॉर्म में दिये थे या इमेल आइडी लगाई थी तो उस पर ही आपका मैसेज आएगा या फिर आप अपनी SOS ID पर चेक करवा सकते हो कि मेरा फॉर्म अप्रूब हुआ है नहीं हु या तीन महीने में भी हो जाता है अप्रूब होने के बाद आपको जिला रोजकार कारियले में जाना होगा और साथ में ही जो फॉम आपने भरा होगा था फॉम के आपको पेज दिये होंगे तो वो पेज आपको साथ ले जाने और आपके फॉन में मैसेज भी आया होगा तो वो मैसेज आपको जिला रोजकार कार्याले के अधिकारियों को दिखाना है वो मैसेज आपके अधिकारी देखके आपको अपना जोइन लेटर देंगे वो लेटर आपका इंटरसीप का होगा आपकी इंटरसीप सरकारी कार्यले में ही दी जाएगी सरकारी कारेले में काँ पर दी जाएगी ये आपकी सरकारी कारेले में आपके छेतर के आसपास ही दी जाएगी अगर आपको दूर भी दी जाती है तो आप एमित्र पर जाके या फिर रोजकारी कारेले में जाक आप अपने पास के छेतर में करवा सकते हो जैसे आपकी इंटर्शीप सरकारी कारेले में जैसे ग्राम पच्चात हुई, गोर्मेंट इस्कूल हुई, या तैसिल हुई, या फिर SDM का ओफिस हुआ, वहाँ पर आपको काम करना होगा, आपको पिट्ती दिन का चार घंटा काम करना होगा, फिर पिट्ती माहा आपको हाज पिट्ती माजरी का लेटर लेना होगा, उस पर जिस सरकारी कारेले में आपकी इंटर्शीप लगी हुई है, वहाँ पर उस लेटर पर आपको मोर लगवानी है, फिर यह लेटर आपका SSID पर स्कैन होगा, अब ही स्कैन का ओंकर होगा, यह इमित्र पर होगा, जैसे ही आपक कि SSO ID पर scan होगा तभी आपका भत्ता आ जाएगा अगर आप फॉम भर रहे हो और आपने डिप्लोमा नहीं कर रखा है तो आपका फॉम अप्रूब नहीं होगा अगर फिर भी आप RACIT के इसाब से फॉर्म भर रहे हो आपने कोर्स RACIT का कोर्स नहीं कर रहा है तो आपको सबसे पहले RACIT की ट्रेनिंग दी जाएंगी सबसे पहले आपको RACIT की ट्रेनिंग लेनी पड़ेगी उसके बाद आपको इंटरसीप दी जाएंगी अबी इसके फॉर्म नहीं भरे जा रहे हैं तब भी इसके फॉर्म भरे जाएंगे हमारे वाटसाप गुरूप या टेलिग्राम चैनल पर अपड़ेट दे दि जाएगी और जो भी भरतियों का नोटिपिकेशन आपको टेलिग्राम चैनल के उपर मिल जाएगा या वाटसप गुरूप में सभी गुरूप की लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर है उम्मीद करती हूँ आप सभी के सारे डाउट के लिए रहो गए होंगे तो आप न्यू हो तो चैनल को सब्सक्राइब करो और वेल आइकन पर किलिक करो ताकि आपको सभी भरतियों के नोटिपिकेशन के बारे में सबसे पहले जानकारी प्राप्तो हो और वीडियो पसंद आई तो लाइक करो, कमेंट करो, सेयर करो धन्यवाद